अरे कोशिश तो कर, हल निकलेगा, आज नहीं तो कल निकलेगा। अर्जुन सा लक्ष्य साध, अरे निशाना तो लगा और फिर देख सूखे रेगिस्तान से भी जल निकलेगा। और अगर तुझे तेरी किस्मत लगती है बंजर, तो मेहनत से अपने सपने सींच के तो देख, इस बंजर किस्मत से भी सफलता का फल निकलेगा। मैं तूफानों में चलने का आदी हूँ, तुम मत राह मेरी आसान करो। हार्दिक स्वागत, मैं संतोष सिंह आप सभी का आपके अपने चैनल Pathfinder IAS में हार्दिक स्वागत करता हूँ। और अगर आप उस टैग को पढ़कर इस क्लास में आए हैं, डोंट वॉच दिस वीडियो, तो मैं आपको बता दूं ये वीडियो केवल देखने के लिए नहीं है। अगर आप assistant professor, NET, UGC, PGT, LT, KVS आदि परीक्षाओं की पूरी सीरियसनेस के साथ तैयारी कर रहे हैं तो मध्यकालीन मुद्रा प्रणाली का ये इतिहास, ये सेगमेंट आज के टेस्ट पेपर में आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारियां आपके कैरियर में सहायक हो सकती हैं। तो हम लोग आज की क्लास की शुरुआत करते हैं और इसके पहले मैं आज की क्लास की शुरुआत करूं, मुझे पूरी उम्मीद है कि इसके पहले प्राचीन भारतीय मुद्रा प्रणाली के दो लेक्चर्स काफ़ी लंबे लेक्चर्स थे, आपके लिए काफ़ी उपादेय साबित हुए होंगे। और आज हम लोग शुरू करते हैं मध्यकालीन मुद्रा प्रणाली का पहला क्वेश्चन आपके सामने है। यद्यपि कि इसमें मैंने उन प्रश्नों को भी शामिल कर लिया है, चार पांच प्रश्न शुरुआती दौर पे हैं जो गुप्त काल में छूट गए थे। तो शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न, और आप देख पा रहे हैं गुप्त काल में ताम्र रजत मिश्रित सिक्कों को दरब कहा गया है। यहां तक तो बात क्लियर हो रही है। गुप्त काल में यह पूछ रहा है कि ताम्र रजत मिश्रित सिक्के का प्रचलन किस गुप्त शासक ने किया। तो पहले ध्यान रखिएगा, जो स्वर्ण सिक्का है गुप्त काल में, ये आपको पता है क्या कहा गया है, वो दीनार कहा गया है। जो रजत सिक्का है वो क्या कहा गया है, वो रूप्यक या रूपक कहा गया है। और अब बात आ रही है कि रजत ताम्र मिश्रित सिक्का जिसे दरब कहा गया है का प्रचलन किस गुप्त शासक ने किया। आपके पास चार ऑप्शन हैं, आप देख सकते हैं। रामगुप्त है, स्कंदगुप्त है, कुमारगुप्त प्रथम है या फिर चंद्रगुप्त द्वितीय है। मुझे जवाब दीजिए और अंदाजा कोई भी छात्र नहीं लगाएगा। और अगर आप गलती से भी स्कंदगुप्त को चुन रहे हैं तो जवाब है, सही जवाब है कुमारगुप्त प्रथम। ठीक है, ये प्रश्न नेट के लिहाज से, PGT के लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। और अगले क्वेश्चन नंबर टू पे जाइए। चोल साम्राज्य का ये प्रश्न है, चोल साम्राज्य में सर्वाधिक स्वर्ण सिक्के किस शासक ने प्रचलित किए हैं? ध्यान रखिएगा, सर्वाधिक, maximum number of gold coins की बात हो रही है। चार ऑप्शन है आपके पास, उत्तम चोल, परांतक प्रथम, राजराज प्रथम या फिर राजेंद्र प्रथम। जवाब दीजिए फटाफट और बैठिए मत, रिप्लाई करिए सभी लोग, मेरा अनुरोध है आपसे। और यहाँ पर जवाब है राजराज प्रथम। क्लियर? क्वेश्चन नंबर थ्री देख लीजिए। प्रश्न संख्या थ्री भी आपका चोल वंश से है। चोल शासक के सिक्कों पर पांड्यों का राजकीय चिन्ह मछली। पहला तो ये देखिए, चेरों का राजकीय चिन्ह धनुष। यहाँ पर कितनी बातें क्लियर हो रही हैं। और चोलों का राजकीय चिन्ह सिंह। यहाँ पर तीन प्रश्न तो आपके यही हो गए। वो कह रहे हैं इन तीनों का चित्रांकन किसके सिक्कों पर हुआ है, किस चोल शासक के सिक्कों पर हुआ है? परांतक है या फिर राजेंद्र द्वितीय है, राजराज प्रथम है या फिर राजेंद्र प्रथम है? मुझे बता सकते हैं और शायद इस प्रश्न का जवाब आप लोग दे पाएंगे। बिल्कुल ठीक दिया है कुछ लोगों ने जवाब, और यहाँ पर सही जवाब है राजेंद्र प्रथम। ओके, और अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ जाते हैं हम लोग। और अब देखिए यहाँ से शुरुआत हो रही है आपकी अरबों के आगमन और दिल्ली सल्तनत की शुरुआत के बीच के सिक्कों की। पूर्व मध्यकाल के सिक्कों से हम लोगों ने शुरुआत की है इस सेगमेंट की। तो ये कह रहा है दिल्ली वाल क्या है, और मैं आपको बता दूं इस प्रश्न को यूपीएससी ने पूछा है और इसके बाद अलग-अलग परीक्षाओं में ये प्रश्न कई बार रिपीट हुआ है। और मुझे पूरी उम्मीद है अधिकांश छात्रों को इस प्रश्न का उत्तर पता होगा। ये पूर्व मध्यकाल में प्रचलित सिक्के हैं। बाकी ऑप्शन पढ़ने की जरूरत नहीं है। दिल्ली वाल क्या है, पूर्व मध्यकाल में प्रचलित सिक्के हैं और बाकी आप ऑप्शंस पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव पर नजर डालिए और अब ध्यान देना है। प्रश्न ये कह रहा है आपका कि पहला मुस्लिम शासक, ध्यान रखिएगा, पहला मुस्लिम शासक जिसने भारत में भारतीय शैली के सिक्के प्रचलित किए और अपने सिक्कों में संस्कृत में कलमा अंकित करवाया, वो कौन है? संस्कृत में कलमा अंकित करवाया वो शासक कौन है? इल्तुतमिश है, महमूद गजनवी है, मोहम्मद गोरी है या फिर अलाउद्दीन खिलजी है? पहला मुस्लिम शासक जिसने भारत में भारतीय शैली के सिक्के प्रचलित किए। जवाब दे पाएंगे, प्रश्न कई बार आया है।
और अगर आप गलती कर रहे हैं तो मैं आपको बता देता हूं, और यहाँ पर जवाब है महमूद गजनवी। महमूद गजनवी के सिक्कों पर प्रारंभिक तौर पे संस्कृत में कलमा अंकित है। वो कहते हैं अव्यत मेकम नृपति महमूद अवतार, ऐसे करके वो एक पूरा सेंटेंस लिखा हुआ है। तो ये शब्द जो संस्कृत में कलमा आया है वो महमूद गजनवी के सिक्कों पर आया है। और क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये कई बार रिपीट हुआ है। वो मुस्लिम शासक, सामान्य प्रश्न है जिसके सिक्कों पर मां लक्ष्मी का अंकन हुआ है। महमूद गजनवी है, मोहम्मद गौरी है, या फिर इल्तुतमिश है, या फिर फाइनली अकबर है। बताएंगे आप मुझे? तो यहाँ पर जवाब है मोहम्मद गौरी। ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न भी यूपी पीसीएस में कई बार रिपीट हुआ है, PGT में कई बार रिपीट हुआ है। और यहाँ पर मैं आपको एक जानकारी और दे देता हूँ, अकबर के सिक्कों पर भगवान श्री राम और माता सीता का चित्रांकन हुआ है। राम सिया का चित्रांकन मुगल शासक अकबर के सिक्कों पे है। मुझे उम्मीद है आप कॉपी पेन लेकर बैठे होंगे और जो नवीन प्रश्न आपको मिलेंगे आप उसको नोट कर रहे होंगे। और आज की क्लास काफ़ी लंबी होने वाली है, तो बहुत धैर्य के साथ बैठिएगा। और प्रश्न यहाँ पर बहुत बेहतरीन है, नेट का प्रश्न है ये। मुझे बताइए, मध्यकालीन इतिहास की मुद्रा प्रणाली का व्यापक अध्ययन करने वाले विद्वानों में कौन-कौन शामिल हैं? Colonel Tod, Jadunath Sarkar, Fergusson, V A Smith, James Mill या फिर ईश्वरी प्रसाद, नेल्सन राइट और थॉमस एडवर्ड। मध्यकालीन मुद्रा प्रणाली का अध्ययन करने वाले विद्वानों का युग्म आपको चिन्हित करना है, मुझे बताइए। और सही जवाब है नेल्सन राइट और थॉमस एडवर्ड। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं, इन दोनों विद्वानों से अभी आपको आगे भी प्रश्न मिलेंगे। तो मध्यकालीन मुद्रा प्रणाली का अध्ययन करने वाले दो विद्वान नेल्सन राइट और थॉमस एडवर्ड। एक रिमार्क आप नोट करिए, थॉमस एडवर्ड की पुस्तक को नोट करिए आप, the chronicle of the Pathan kings of Delhi. The chronicle of the Pathan kings of the Delhi में मुद्रा का एक व्यापक स्रोत के रूप में इन्होंने इस्तेमाल किया और गहन शोध प्रस्तुत किए। तो थॉमस एडवर्ड की यह पुस्तक मुझे उम्मीद है आपने नोट कर ली होगी, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। और अब देखिए प्रश्न यहाँ पर क्या कह रहा है, दिल्ली सल्तनत की मुद्रा प्रणाली का जनक किस शासक को माना जाता है? सामान्य प्रश्न है, बिना ऑप्शन देखे उत्तर आएगा। दिल्ली सल्तनत की मुद्रा प्रणाली का जन्मदाता कौन सा शासक है? तो बिल्कुल आगे बढ़ने के लिए नज़र केवल इल्तुतमिश पे जानी चाहिए, ठीक है। और इल्तुतमिश के लिए एक बात और मैं आपको बता देता हूँ, दिल्ली सल्तनत में मकबरा शैली का जन्मदाता भी यही है, ठीक है।
मकबरा शैली का जन्मदाता इल्तुतमिश। मुझे उम्मीद है आप लिख पा रहे होंगे। दोनों बातें, मध्यकालीन दिल्ली सल्तनत की मुद्रा प्रणाली का जन्मदाता और मकबरा शैली का जन्मदाता दोनों ही इल्तुतमिश है। इस प्रश्न को देखिए, दिल्ली सल्तनत का वह पहला शासक जिसने सर्वप्रथम शुद्ध अरबी सिक्के प्रचलित किए। इसको भी थोड़ा ध्यान रखिएगा, शुद्ध अरबी सिक्के प्रचलित किए। और इसी ने चांदी का टका, चांदी का सिक्का टका और तांबे का सिक्का जीतल प्रचलित किया। वो कौन था? तो ये भी आप कर पाएंगे इस प्रश्न को भी। और यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी, रजिया सुल्ताना, गयासुद्दीन बलबन और इल्तुतमिश हैं। तो I think जवाब बिल्कुल ठीक दिया है सभी ने। चिंता मत करिए, ये सामान्य प्रश्न है, ये गलत नहीं होने चाहिए, ठीक है। और अभी आपको कुछ विशेष प्रश्न भी मिलेंगे यहाँ पर। तो क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, दिल्ली सल्तनत में एक टका का मूल्य कितने जीतल के बराबर था? मतलब एक टका बराबर कितने जीतल? सोलह जीतल, चालीस जीतल, अड़तालीस जीतल या फिर पचास जीतल। एक टका में कितने जीतल होते थे? जवाब दे पाएंगे? बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, बहुत बढ़िया। और ये है अड़तालीस जीतल। यहाँ पे सही जवाब दे रहे हैं। परीक्षा भवन में ये सारे प्रश्न जल्दबाजी में गलत नहीं होने चाहिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, बहुत विशेष प्रश्न है ये, वेरी इंपॉर्टेंट और बहुत विशेष प्रश्न है। दिल्ली सल्तनत में जियाउद्दीन बर्नी ने टका या टंका एवं जीतल के अलावा किन दो अन्य सिक्कों का उल्लेख किया है, मुझे बताइए। टका और जीतल का उल्लेख तो करते ही हैं बर्नी, वो कह रहे हैं दो अन्य सिक्के कौन-कौन से हैं? दरब, दाम, दंग, दरहम, दीनार, अदली या फिर दिरहम और दीनार। ये प्रश्न आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, विशेष प्रश्न है, मुझे बताइए। और इस प्रश्न का जवाब अधिकांश लोग गलत दे रहे हैं और सही जवाब है दंग और दिरहम। दंग और दिरहम। क्लियर है? मैं आपको इसका बर्नी ने जो आपस में संबंध निर्धारित किया है इन सिक्कों का, वो भी आपको रिमार्क के तौर पे दे रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। एक टका बराबर अड़तालीस जीतल, यहां तक बात क्लियर हो रही है, बराबर एक सौ बानवे दंग बराबर चार सौ नब्बे दिरहम। इसका मतलब ये हुआ कि एक टका में अड़तालीस जीतल होते हैं, एक टका में एक सौ बानवे दंग होते हैं और एक टका में चार सौ नब्बे दिरहम होते हैं। इसका मतलब ये हुआ बर्नी ने दिल्ली सल्तनत में सबसे छोटा सिक्का जो बताया है वो है दिरहम। बर्नी के अनुसार बर्नी ने यह उल्लेख किया है कि दिल्ली सल्तनत में सबसे छोटा सिक्का दिरहम, तो यानी एक टका बराबर 490 दिरहम आप ये देख रहे हैं, नोट करिएगा। इसका मतलब ये भी हो गया कि एक जीतल बराबर चार दंग, यहां पर डिफाइन करेंगे आप तो आ जाएगा 48 जीतल बराबर एक सौ बानवे दंग दिखा रहा है, तो इसका मतलब एक जीतल बराबर चार दंग। क्लियर हो रही है बात? मुझे बताइए, ये प्रश्न आपके लिए नया है। और अब देखिए अगला क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने अपने सिक्कों पर टकसाल का नाम, देखिएगा, एवं उस शहर का नाम अंकित करने की परंपरा की शुरुआत की और बगदाद के खलीफा अल मुस्तंसिर का नाम भी शामिल किया अपने सिक्कों पे। ये बात तो क्लियर हो रही है कि टकसाल का नाम भी शामिल किया है और बगदाद के खलीफा अल मुस्तंसिर का नाम भी शामिल किया है। मोहम्मद बिन तुगलक है, इल्तुतमिश, फिरोज शाह तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी। अब बताइए आप मुझे, और अगर गलती से भी जल्दबाजी में आपने मोहम्मद बिन तुगलक या फिरोज शाह तुगलक का नाम चुना है तो जवाब गलत हो जाएगा और यहाँ पर नाम है इल्तुतमिश। ये बात क्लियर हो रही है? बिल्कुल, कहीं पर कोई डाउट तो नहीं है? कितने लोगों ने गलत किया इस प्रश्न को मुझे बताइए, रिप्लाई करिए। चलिए खैर अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, उसी से जुड़ा हुआ प्रश्न है। देखिए, खलीफा अल मुस्तंसिर का नाम इल्तुतमिश ने शामिल किया। अब यहां पर यह कह रहा है कि दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने अपने सिक्कों पर प्रारंभिक चार खलीफाओं के नाम अंकित करवाए। प्रारंभिक चार खलीफा कौन-कौन से हैं? अबू बक्र, उमर, उस्मान और अली। अबू बक्र, उमर, उस्मान और अली, ये चार खलीफाओं के नाम अंकित करवाए। मोहम्मद बिन तुगलक, शेरशाह सूरी, फिरोज शाह तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, इल्तुतमिश, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी और फिरोज शाह तुगलक। आपको बताना है, बताइए। ध्यान दीजिएगा, इल्तुतमिश वाला ऑप्शन तो अपने आप ही कट जाएगा क्योंकि इसने केवल एक ही खलीफा का नाम अंकित करवाया है और उसका नाम है अल मुस्तंसिर। अब बताइए तीन विकल्पों में, तो अगर आप बी वाला विकल्प चुन रहे हैं तो ये ऑप्शन भी गलत है और सही जवाब है मोहम्मद बिन तुगलक और Sher Shah Suri. Very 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 important, इस प्रश्न को याद रखिएगा। दो प्रश्नों को मैंने एक ही प्रश्न में शामिल कर दिया। मोहम्मद बिन तुगलक और शेर शाह सूरी दोनों अलग-अलग पूछे गए हैं, ठीक है। तो इस प्रश्न को याद रखिए, चार खलीफाओं के नाम शामिल करने वाले दो शासक हुए, दिल्ली सल्तनत में मोहम्मद बिन तुगलक और उधर आगे अफगान शासक शेर शाह सूरी। क्वेश्चन नंबर 14 को आप देख लीजिए।
विद्वान नेल्सन राइट ने दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान को एक महान मुद्रा विशेषज्ञ की संज्ञा दी? नेल्सन राइट, अभी आपने नाम पढ़ा उनका, तो नेल्सन राइट ने दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान को एक महान मुद्रा विशेषज्ञ की संज्ञा दी है? मोहम्मद बिन तुगलक, बहलोल लोदी, इल्तुतमिश और अलाउद्दीन खिलजी। मुझे बहुत सावधानी से जवाब दीजिएगा, बिल्कुल रिप्लाई करिए और सभी लोग रिप्लाई करिए। और अगर अधिकांश लोगों ने मोहम्मद बिन तुगलक का नाम चुना है तो जवाब गलत है और सही जवाब है इल्तुतमिश। ध्यान रखिएगा, नेल्सन राइट ने इल्तुतमिश को दिल्ली सल्तनत का एक महान मुद्रा विशेषज्ञ कहा है, जबकि थॉमस एडवर्ड मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में कुछ वक्तव्य देते हैं। तो यहां तक क्लियर हो रहा होगा, यह प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, गलत मत करिएगा। और फाइनली आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। क्लास आपको छोड़नी नहीं है, क्लास बहुत लंबी चलने वाली है। आज पूरे सिक्के मेडवल इंडिया के मैं कवर कर रहा हूं, पूरे सिक्के, शायद पता नहीं एक आध प्रश्न इसमें से आ जाए। आप देखिएगा विद्वान थॉमस एडवर्ड, अब देखिए, अब आप कर लेंगे इस प्रश्न को। मैंने दोनों प्रश्नों को एक साथ इसलिए रख दिया, नेल्सन राइट और थॉमस एडवर्ड, आपको कंफ्यूजन ना हो। थॉमस एडवर्ड ने दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान को धनवानों का राजकुमार, प्रिंस ऑफ मनियर्स की संज्ञा दी है? तो अब यहाँ पर आपको बाकी विकल्पों को पढ़ना ही नहीं है। मैंने बताया नेल्सन राइट इल्तुतमिश के लिए हैं, थॉमस एडवर्ड मोहम्मद बिन तुगलक के लिए हैं। मुझे उम्मीद है ये बात क्लियर हो गई होगी और आप, मुझे उम्मीद है इस प्रश्न को देख पा रहे होंगे कि किस दिल्ली सल्तनत के किस शासक के सिक्कों पर उसकी उपाधि उम्दत उल निस्वा अंकित है। थोड़ा ध्यान से देखिएगा, दिल्ली सल्तनत के किस शासक के सिक्कों पर उसकी उपाधि उम्दत उल निस्वा का अंकन हुआ है? इल्तुतमिश है, मोहम्मद बिन तुगलक है, फिरोज शाह तुगलक और रजिया सुल्ताना। और I think अगर आपने जवाब फिरोज शाह तुगलक को चुना है तो जवाब गलत हो जाएगा और ये जवाब है रजिया सुल्ताना। ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न पीसीएस में आ चुका है, ठीक है, ये प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए। रजिया के सिक्के पर उसकी उपाधि का अंकन है उम्दत उल निस्वा। बहुत विशेष प्रश्न है। और क्वेश्चन नंबर 17 आप देखिए, विश्व में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा के प्रचलन का श्रेय किसको जाता है? विश्व में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा के प्रचलन का श्रेय किसको जाता है? मोहम्मद बिन तुगलक है, कुबलाई खान, कैगातू खान या फिर शिहुआंगटी? आप मुझे बता सकते हैं। और अगर आपने जल्दबाजी में सभी को जवाब देना है, जल्दबाजी में जवाब दे रहे हैं मोहम्मद बिन तुगलक, तो ये गलत हो जाएगा और सही जवाब है चीन का शासक कुबलाई खान। ध्यान रखिएगा, विश्व में सर्वप्रथम, विश्व में सर्वप्रथम सांकेतिक सिक्के का प्रचलन, सांकेतिक मुद्रा के प्रचलन का श्रेय कुबलाई खान को है। कैगातू खान ईरान में है। और अगर ये प्रश्न पूछता कि भारत में सर्वप्रथम तब जवाब होता मोहम्मद बिन तुगलक। अगर भारत की बात हो रही होती तब जवाब होता मोहम्मद बिन तुगलक। तो फिलहाल अगर आपने इस प्रश्न को गलत कर दिया तो ध्यान रखिएगा, विश्व में सर्वप्रथम कुबलाई खान है, ईरान में कैगातू खान है और भारत में मोहम्मद बिन तुगलक है। और क्वेश्चन नंबर 18 आपके सामने आ चुका है। दिल्ली सल्तनत एवं मुगल काल में किन शासकों के शासनकाल में टकसालों की संख्या क्रमशः सर्वाधिक थी? सबसे ज़्यादा टकसालें किन लोगों के शासनकाल में थी? यानी कि दिल्ली सल्तनत का एक शासक है और मुगल काल का दूसरा शासक है, मोहम्मद बिन तुगलक औरंगजेब या फिर मोहम्मद बिन तुगलक अकबर, मोहम्मद बिन तुगलक शेरशाह सूरी या फिर सिकंदर शाह लोदी और शेरशाह सूरी। और बताएं मुझे आप क्या जवाब दे रहे हैं। और गलती से भी अगर आपने बी विकल्प चुन लिया है तो जवाब गलत हो जाएगा। और यहाँ पर जवाब है मोहम्मद बिन तुगलक और औरंगजेब। ठीक है, याद रखिएगा, सर्वाधिक संख्या टकसालों की मोहम्मद बिन तुगलक के समय दिल्ली सल्तनत में और मुगल काल में औरंगजेब के समय। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, दिल्ली सल्तनत के एकमात्र किस शासक ने अपने सिक्कों पर अपने पुत्र फतेह खान का नाम, अब मैंने फतेह खान का नाम भी बता दिया आपको, अपने पुत्र का नाम शामिल किया, तो अब जवाब थोड़ा आसान हो जाएगा। अगर फतेह खान का नाम यहाँ पे ओपन नहीं होता तो शायद चुनने में थोड़ी दिक्कत होती, लेकिन अब आसान है। गयासुद्दीन बलबन है, फिरोज शाह तुगलक है, अलाउद्दीन खिलजी है या फिर सिकंदर शाह लोदी है। पुत्र फतेह खान का नाम शामिल करने वाला फिरोज शाह तुगलक, वेरी इंपॉर्टेंट। मुझे बताइए, क्लास में काफ़ी रिवीजन हो रहा है, सब लोग एक बार रिप्लाई कर दीजिए, रिवीजन हो रहा है, काफ़ी मदद मिलेगी आपको इस क्लास से, मेरी पूरी कोशिश है। और हमेशा की तरह मैं आपको बता रहा हूँ कि एक मेरी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ भी चल रही है, हर प्रश्न पत्र में 125 प्रश्न हैं, ध्यान रखिएगा, एकदम एग्ज़ाम ओरिएंटेड प्रश्नों का कलेक्शन होता है। ये 125 प्रश्न इतिहास के तीनों खंडों में बराबर विभाजित होते हैं। इसका मतलब ये हो गया कि एंशिएंट में भी लगभग 40 से 42 प्रश्न होते हैं, मेडवल में भी लगभग 40 से 42 प्रश्न होते हैं और मॉडर्न में भी लगभग 40 से 42 प्रश्न होते हैं। ठीक है, तो अगर आप इच्छुक हों तो इस टेस्ट सीरीज में शामिल हो सकते हैं। आपके लिए काफ़ी मेहनत से सारे प्रश्न तैयार किए जाते हैं और मेरी योजना ये है कि परीक्षा तक अब जितने पेपर हो चुके तो हज़ारों की संख्या में मैंने सॉल्व करा दिए हैं प्रश्नों प्रश्नों को। आने वाले परीक्षा की तिथियों तक मैं कम से कम पंद्रह हज़ार क्वेश्चन और सॉल्व करवाने वाला हूँ। तो अगर आप इच्छुक हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर आप संपर्क करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, उस टेस्ट पेपर से जुड़ सकते हैं। एक दो टेस्ट पेपर आप मॉडल पेपर के तौर पे मंगवा भी सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे आते हैं और ये कह रहे हैं कि दिल्ली सल्तनत के शासक फिरोज शाह तुगलक का टकसाल अधिकारी कौन था। तो फिरोज शाह तुगलक का एक टकसाल अधिकारी है, आप मुझे बताइएगा, उसका नाम है शेर खान, मलिक मकबूल, मलिक याकूब या फिर काजर शाह। ये चार ऑप्शन है, इसमें एक आपको चुनना है, एक चुनना है। तो सही जवाब है काजर शाह।
ध्यान रखिएगा ये सारे प्रश्न। और ये मलिक मकबूल और मलिक याकूब का नाम आपको पता है, अलाउद्दीन खिलजी से, खिलजी से जुड़े हुए हैं। मैं यहाँ पर डाइवर्ट नहीं करूँगा आपको। और क्वेश्चन नंबर 21 देख लीजिए आप। फिरोज शाह तुगलक के द्वारा प्रवर्तित सिक्के शशगनी का मूल्य कितना था? शशगनी का मूल्य कितने जीतल के बराबर था? शशगनी का मूल्य पूछा गया है। प्रश्न अब सारे बहुत इंपॉर्टेंट हैं भाई, गलत हो गए तो सारे प्रश्न गड़बड़ हो जाएंगे। ध्यान से जवाब दीजिए, 10 जीतल, 8 जीतल, 6 जीतल या फिर 4 जीतल। तो सही जवाब है यहाँ पे 6 जीतल, ठीक है, 6 जीतल। एक शशगनी का मूल्य 6 जीतल के बराबर है। और आइए मैं आपको कुछ और सिक्कों के बारे में बता देता हूँ। फिरोज शाह तुगलक ने जो प्रचलित किए हैं, इसमें एक चहारगनी बराबर 4 जीतल, एक शशगनी बराबर 6 जीतल, एक निसफी बराबर 24 जीतल और एक पंचगनी बराबर 25 जीतल, ठीक है। आप इसे याद रखिएगा, इसमें से कभी कभार हो सकता है मैच दी फॉलोइंग के प्रश्न भी आए, तो प्लीज़ आप इसे नोट करिए। चहारगनी बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 22, अद्धा और भीख सिक्के का प्रचलन किस शासक ने किया? अद्धा और भीख, दिल्ली सल्तनत की बात हो रही है। इल्तुतमिश है, फिरोज शाह तुगलक है, बहलोल लोदी है या फिर सिकंदर शाह लोदी हैं? अद्धा और भीख मुझे बताइए। और बिल्कुल ठीक जवाब दे रहे हैं आप लोग, फिरोज शाह तुगलक हैं। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अद्धा और भीख प्रचलित करने का श्रेय दिल्ली सल्तनत का वो शासक है फिरोज शाह तुगलक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत शानदार प्रश्न है। विजयनगर को शुरू कर रहा हूं। विजयनगर का सर्वाधिक प्रसिद्ध स्वर्ण सिक्का कौन सा था? मुझे लगता है जवाब दे पाएंगे। वराह, फनम, दरब, कलंजू। वराह, पनम, दरब या कलंजू। विजयनगर का सर्वाधिक प्रसिद्ध स्वर्ण सिक्का और उसका नाम है वराह। ध्यान रखिएगा, कई बार पूछा गया है। ये सब प्रश्न अब गलत नहीं होने चाहिए। विजयनगर का सर्वाधिक प्रसिद्ध स्वर्ण सिक्का वराह। और अगला प्रश्न भी विजयनगर से है। विजयनगर के किस शासक के सिक्कों पर हनुमान जी महाराज का चित्रांकन हुआ है और गरुड़ का चित्रांकन हुआ है? विजयनगर के किस शासक के सिक्कों पर हनुमान जी महाराज का और गरुड़ का चित्रांकन हुआ है? आपके पास चार ऑप्शन है, कृष्णदेव राय, देवराय द्वितीय, देवराय प्रथम या फिर हरिहर प्रथम। जवाब दीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़ा बड़ा लिख रहा हूं। कृष्णदेव राय गलत जवाब आ रहा है और सही जवाब है हरिहर प्रथम। ध्यान रखिएगा, हनुमान जी महाराज और गरुड़ का चित्रांकन हरिहर प्रथम के सिक्कों पर है। क्लियर? और अगला क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, मुझे बताइए किस शासक के सिक्कों पर भगवान लक्ष्मी नारायण का चित्रांकन हुआ है? किसके सिक्कों पर? यह प्रश्न भी विजयनगर से रिलेटेड है। किसके सिक्कों पर लक्ष्मी नारायण का चित्रांकन हुआ है? कृष्णदेव राय, देवराय द्वितीय, देवराय प्रथम, सदाशिव राय। और यहां पर भी कृष्णदेव राय नहीं है और सही जवाब है सदाशिव राय।
समझ में आ रहा है? अपने कमेंट बॉक्स में आप अपने सुझाव ज़रूर लिखिए। मुझे बताइए कि अगला टॉपिक आप क्या पढ़ना चाहते हैं। वास्तुकला, मंदिर, मस्जिद, सारे इमारतें पूरे इतिहास की कहिए तो क्रम से डिस्कस कर दूं मुद्रा प्रणाली की तरह। जो भी आपके क्वेरीज हैं मुझे सुझाव दीजिए। आप केवल लेक्चर देख करके बैठिए मत, मेरे साथ जद्दोजहद करिए। क्यों? क्योंकि परीक्षा तो होनी ही है और अगर आप परीक्षा की तिथि के इंतज़ार में केवल बैठे हैं हाथ में हाथ रखकर तो ये मुश्किल होगा। फिलहाल अगला प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। भारत में अंग्रेजों के आगमन के समय कुल कितने प्रकार के राष्ट्रीय और स्थानीय सिक्के प्रचलन में थे? प्लस करके बताइए कितने थे टोटल। नौ सौ छियानवे प्रकार के, चार सौ तीन प्रकार के, सात सौ छियासी प्रकार के, तीन सौ छियानवे प्रकार के। कितने सिक्के भारत में प्रचलित थे? जिस समय अंग्रेज भारत में आए उस समय पूरे भारत में कितने स्थानीय और राष्ट्रीय सिक्के प्रचलित थे? आपको जान के घोर आश्चर्य होगा, नौ सौ छियानवे प्रकार के सिक्के उस समय तक प्रचलित थे। इस प्रश्न को आप अपनी जानकारी के लिए कंठस्थ कर लीजिए, भविष्य में किसी भी परीक्षा में पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 27, क्लास छोड़िएगा नहीं, सारे सिक्के आज ही खत्म करने हैं। क्लास आपको छोड़नी नहीं है, आज सारे सिक्के कंप्लीट करने हैं। तो इसका मतलब यह है कि अभी मुगल काल भी बाकी है, तो आराम से बैठिए और सारे सिक्कों को कंप्लीट करिए। मुगल आक्रांता बाबर ने यद्यपि कि भारत में कोई सिक्का प्रचलित नहीं किया, यहां तक तो बात ठीक है। बाबर ने भारत में किसी प्रकार का कोई सिक्का प्रचलित नहीं किया, लेकिन उसने दो सिक्के प्रचलित किए। तथापि उसने दो सिक्के क्रमशः, एक सिक्का है बाबरी और दूसरा है अशरफी, कहां प्रचलित किए थे? फरगना एवं कंधार में, फरगना एवं काबुल में, काबुल एवं कंधार में, कंधार एवं पंजाब में। आप बताइए, बता सकते हैं इस प्रश्न को आप? बहुत इंपॉर्टेंट है और पहला विकल्प भी गलत है, दूसरा विकल्प भी गलत है और तीसरा विकल्प ही सही है, काबुल और कंधार में। यानी कि काबुल में बाबरी और कंधार में अशरफी। बाबर के ये दो सिक्के कहां पे प्रचलित हुए? ध्यान रखिएगा प्लीज, इसको अच्छे से याद रखिए। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, अफगान शासक शेरशाह सूरी ने कौन सा सिक्का प्रचलित किया? शेरशाह सूरी तो आपको पता है, रजत सिक्का टका और तांबे का दिरहम, चांदी का रुपया तांबे का दंग, चांदी का रुपया तांबे का दाम, चांदी का रुपया और स्वर्ण सिक्का दीनार। मुझे बताइए, तो आपको पता है शेरशाह सूरी ने रुपया और दाम प्रचलित किया, ठीक है। तो रजत माने चांदी का सिक्का रुपया और तांबे का सिक्का दाम, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। रुपया तो पता होता है, दाम को लेके कंफ्यूजन होता है, ठीक है। तो ये हो गया चांदी का सिक्का रुपया और तांबे का सिक्का दाम। और यहाँ पर इस रिमार्क को बहुत इंपॉर्टेंट ढंग से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत अहम बात है ये। ये कह रहे हैं कि रजत सिक्का रुपया 180 ग्रेन का था, इसका वजन, चांदी का सिक्का रुपया 180 ग्रेन का था और तांबे का सिक्का दाम 380 ग्रेन का था। पहली बात तो ये ध्यान रखिए। और फिर देखिए यहाँ पर शेरशाह का चांदी का सिक्का एक रुपया बराबर शेरशाह का चौंसठ दाम। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर लिख लीजिए, क्योंकि ये इंटरचेंज रेट पूछा गया है। और फिर कह रहे हैं शेरशाह का चांदी का सिक्का रुपया एक रुपया बराबर चालीस दाम, ये अकबर का दाम है। ध्यान रखिएगा, एक दाम शेरशाह सूरी ने चलाया और एक दाम अकबर ने चलाया। अकबर ने उस दाम में कुछ संशोधन किए और इस दाम का मूल्य और वजन बढ़ा दिया, ठीक है। तो अगर ये कह रहा है कि शेरशाह का सिक्का जो चांदी का है एक रुपया, वो अकबर के दाम के कितने बराबर है, तब वो आप लगाएंगे चालीस। लेकिन अगर वो सामान्य इंटरचेंज रेट पूछ रहा है, शेरशाह का रजत सिक्का और शेरशाह का दाम, तो एक अनुपाते चौंसठ। क्लियर हुआ? इस प्रश्न को बताइए, अफगान शासक शेरशाह सूरी के समय टकसालों की संख्या कितनी थी? शेरशाह सूरी के समय टकसालों की संख्या कितनी है, बता सकते हैं? तेईस, पच्चीस, सत्ताईस या फिर तैंतीस? देखिए गलत कर रहे हैं और सही जवाब है तेईस, ट्वेंटी थ्री, ठीक है, ट्वेंटी थ्री। शेरशाह सूरी के समय टकसालों की संख्या कितनी है? तेईस। क्लियर है? प्रश्न संख्या तीस आपकी स्क्रीन पर है। अकबर ने अपनी दिल्ली और फतेहपुर सीकरी, ध्यान से देखिएगा, अकबर ने अपनी दिल्ली एवं फतेहपुर सीकरी की केंद्रीय टकसालों का अधीक्षक किसे नियुक्त किया? ध्यान रखिएगा, टोडरमल, मंसूर, बीरबल, टोडरमल, ख्वाजा अब्दुल समद, दसवंत, भगवान दास, मानसिंह। ये पूछा जा रहा है कि दिल्ली और फतेहपुर सीकरी की केंद्रीय टकसालों का अधीक्षक किसे नियुक्त किया। हमेशा ये प्रश्न कई बार घुमा फिरा के आया है और यहाँ पर जवाब है ख्वाजा अब्दुल समद और दसवंत। आपको जान के ये थोड़ा सा अच्छा भी लगेगा, दोनों चित्रकार हैं और अकबर की जो चित्रकला विभाग का अधीक्षक है वो ख्वाजा अब्दुल समद है। चित्रकला विभाग का जो अधीक्षक है वो ख्वाजा अब्दुल समद है, ठीक है। ये दोनों ही चित्रकार हैं और उनकी केंद्रीय टकसालों के अधीक्षक भी हैं। ये एक रोचक बात है। और मैं आपको बता दूं कि अकबर ने दिल्ली और फतेहपुर सीकरी में ही तो उनकी केंद्रीय टकसालें थी ही। यहाँ पर देखो लिखा हुआ है, अकबर ने दिल्ली और फतेहपुर सीकरी के अलावा भी लाहौर, बंगाल, जौनपुर एवं अहमदाबाद में भी टकसालों का स्थापना करी। यानी अकबर के समय जो केंद्रीय टकसालें हैं दिल्ली में हैं, फतेहपुर सीकरी में हैं, लाहौर, बंगाल, जौनपुर और अहमदाबाद में हैं। इन टकसालों के नाम याद रखिएगा। कभी एक आध प्रश्न ऐसा भी आ सकता है कि अकबर की केंद्रीय टकसाल कहाँ पर स्थित नहीं थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिए, ये कह रहे हैं कि अकबर के द्वारा प्रवर्तित चांदी का चौकोर सिक्का। चांदी का चौकोर सिक्का आपने देखा होगा बचपन में, एक पाँच पैसे का सिक्का जो हम लोग देखते थे वो चौकोर सिक्का होता था। याद आया आपको? बचपन में देखा होगा पाँच पैसे का सिक्का चौकोर होता था। तो कह रहे हैं कि अकबर के द्वारा प्रवर्तित चांदी के चौकोर सिक्के को चिन्हित करिए, यद्यपि कि यह सिक्का बहुत प्रचलित नहीं रहा। तो चार ऑप्शन है, अदली, जलाली, दोकनी या मुहर। कौन सा है चौकोर सिक्का? तो वो है जलाली, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये सारे प्रश्न बार बार एक ही बात रिपीट कर रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, पता नहीं किस परीक्षा में रिपीट हो जाएं, पता नहीं किस परीक्षा में पूछ लिए जाएं, तो कम से कम ये प्रश्न अब गलत नहीं होने चाहिए, ठीक है। और अगला प्रश्न देखिए, मैंने उत्तर बहुत पहले ही बता दिया आपको कि किस मुगल शासक के सिक्कों पर राम सिया का चित्रांकन हुआ है। राम सिया का चित्रांकन हुआ है और नीचे देवनागरी में राम सिया अंकित भी है। तो अब यहाँ पर बहुत ढूंढना नहीं है आपको, और जवाब है अकबर। राम सिया का चित्रांकन अकबर। आप लोग रिप्लाई भी करते रहिए, सब लोग बैठिए मत, रिप्लाई भी करिए फटाफट, है ना। तो इससे पता चलेगा कि कहाँ पर आप गलतियाँ कर रहे हैं। रिप्लाई नहीं करेंगे तो गलतियाँ पता नहीं चलेंगी आपको अपनी। तो प्लीज़ आप सभी लोग रिप्लाई करिए, क्लास में पार्टिसिपेट करिए। क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखिए, मुगल काल में सिक्कों पर बादशाह का चित्र अंकित करने की परंपरा किस मुगल शासक ने शुरू की? बहुत इंपॉर्टेंट, बढ़िया प्रश्न है। मुगल काल में सिक्कों पर बादशाह का चित्र अंकित करने की परंपरा किस मुगल शासक ने शुरू की? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या फिर औरंगजेब? देख पा रहे हैं? रिप्लाई करिए। और कहीं गलती से आपने अगर अकबर को चुना है तो ये गलत है और सही जवाब है जहांगीर, ठीक है। अकबर के सिक्कों पर केवल उसका नाम शामिल है, चित्र नहीं। ठीक है, एक बात हुई। जहांगीर के समय से बादशाह का चित्र भी शामिल किया जाने लगा। और जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि दिल्ली सल्तनत में फिरोज शाह तुगलक ने अपने पुत्र फतेह खान का नाम अपने सिक्कों में शामिल किया, उसी तरह जहांगीर ने अपनी पत्नी नूर जहां का नाम शामिल किया। जहांगीर ने अपने सिक्कों पर अपनी पत्नी नूर जहां का नाम शामिल किया। मेरी बात को बहुत ध्यान से देखिएगा, नूर जहां का नाम शामिल किया, चित्र नहीं, केवल अपनी पत्नी का नाम शामिल किया है। ठीक है, तो बादशाह का चित्र अंकित करने की परंपरा की शुरुआत जहांगीर से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 34 आपके सामने है। अकबर ने अपनी अंतिम विजय, पहले तो ये जान लीजिए कि अकबर की अंतिम विजय कौन सी थी, तो वो है असीरगढ़ की विजय। ये प्रश्न भी कई बार आया है। अब मामला ये है कि अकबर ने अपनी अंतिम विजय असीरगढ़ की विजय की स्मृति में किस पशु अथवा पक्षी के अंकन वाले सिक्के जारी किए? सिंह के रूपांकन वाले, हाथी के रूपांकन वाले, बाज के रूपांकन वाले या फिर अश्व के रूपांकन वाले? मुझे बताइए, अकबर के सिक्कों पर किस किस पशु या पक्षी का चित्रांकन हुआ है जो उसकी असीरगढ़ की विजय की याद दिलाता है? और अगर आपने यहाँ पे सिंह को चुना है तो जवाब गलत है, और यहाँ पर जवाब है बाज के रूपांकन वाले सिक्के। कितने छात्रों के कितने प्रश्न सही हुए पूरे टेस्ट सीरीज में मुझे जरूर रिप्लाई करिएगा। और क्वेश्चन नंबर 35 देखिए, अभी आपको क्लास में बैठना है। रिपीटेड प्रश्न है, किस मुगल शासक के सिक्कों पर हिंदू राशियों के 12 प्रतीक चिन्हों का अंकन हुआ है? अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। तो जवाब है जहांगीर, है ना। ये सब कर लेंगे, ये सब प्रश्न एक आध बार कहीं ना कहीं पूछे गए हैं। तो हिंदू राशियों के 12 रूपांकन जहांगीर के सिक्कों पे हैं। क्वेश्चन नंबर 36 देखिए, बड़ा सामान्य प्रश्न है और मुझे लगता है ये एसएससी से लेकर यूपीएससी तक पूछा गया है। मतलब इस प्रश्न की रेंज है एसएससी से यूपीएससी तक। किस मुगल बादशाह ने अपने सिक्कों पर कलमा को अंकित करने की परंपरा को रोक दिया? अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब। सही जवाब है औरंगजेब। जवाब आप दे पाएंगे। कलमा का मतलब होता है, मतलब अल्लाह के लिए कुछ पवित्र शब्द, पवित्र मंत्र, पवित्र पंक्तियां, तो ये सिक्कों पर अंकित होते थे। औरंगजेब का कहना यह था कि ये सिक्के ज़मीन पे गिर जाते हैं, गंदी जगहों पे गिर जाते हैं, किसी के पैरों के नीचे आ जाते हैं, तो कलमा का अपमान होता है। तो सिक्कों पर कलमा अंकित नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो औरंगजेब ने कलमा लिखे जाने की परंपरा को बंद कर दिया। और इस प्रश्न पर नजर डालिए, अकबर के समय बहुप्रचलित स्वर्ण सिक्का कौन सा है?
बहुप्रचलित स्वर्ण सिक्का कौन सा है? संशब, आत्मा, इलाही या फिर बिसात? संशब, आत्मा, इलाही या फिर बिसात। और अगर आप शहंशाह बता रहे हैं तो गलत है और यहाँ पे सही जवाब है इलाही। ध्यान रखिएगा, बहुप्रचलित स्वर्ण सिक्का ये रेयर है, इसका वजन है 101 तोला, ये सामान्य प्रचलन में नहीं है, ये सिक्का सामान्य प्रचलन में नहीं है, बड़े, बहुत बड़े व्यापारिक लेन देन में प्रयुक्त होता था। तो अगर ये कहते हैं कि अकबर के समय का सबसे बड़ा स्वर्ण सिक्का कौन सा है, तो वो है शंशब या शहंशाह, 101 तोले का है, सामान्य प्रचलन में नहीं था, बड़े व्यापारिक लेन देन में प्रयुक्त होता था। और इलाही सर्वप्रचलित, बहुप्रचलित स्वर्ण सिक्का है अकबर के समय का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 38 देखिए, क्या बात है, बहुत बढ़िया। चलिए, बहुप्रचलित स्वर्ण सिक्का, अब देखिए यहाँ पर जवाब दे रहे हैं हम, इलाही का मूल्य कितने रुपए के बराबर था? रुपया मतलब वो शेर शाह सूरी वाला रुपया, ये ध्यान रखिएगा, रुपया मतलब आज का रुपया नहीं, वो शेर शाह सूरी का रुपया, उस समय की बात हो रही है ये। तो कह रहे हैं कि अकबर के समय बहुप्रचलित स्वर्ण सिक्के इलाही का मूल्य कितने रुपए के बराबर था? 10, 20, 25, 50, मुझे बताइए। और सही जवाब है 10 रुपए के बराबर है। रुपया चांदी का है, इलाही सोने का है। ध्यान रखिएगा, स्वर्ण सिक्के की बात हो रही है ये। स्वर्ण सिक्का इलाही, बहुप्रचलित स्वर्ण सिक्का इलाही, ठीक है, 10 रुपए के बराबर है। क्वेश्चन नंबर 39 देखिए, अद्भुत है। अकबर के समय प्रचलित स्वर्ण सिक्का, एक स्वर्ण सिक्का और है, वो है मुहर। मुहर का मूल्य कितने रुपए के बराबर है, मुझे बताइएगा। अकबर के समय प्रचलित स्वर्ण सिक्के मुहर का मूल्य कितने रुपए के बराबर है? 10, 9, 19, 21। गलत मत करिएगा इस प्रश्न को। और सही जवाब है 9 रुपए के बराबर है। ठीक है, 9 रुपए के बराबर है। और अगला क्वेश्चन देखिए, कैप्टन हॉकिंस जहांगीर के समय आया है, आपको पता है। कैप्टन हॉकिंस ने जहांगीर के समय प्रचलित एक स्वर्ण सिक्के अशरफी का उल्लेख किया है। पहली बात तो ये ध्यान रखिए कि हॉकिंस किस स्वर्ण सिक्के का उल्लेख करता है, अशरफी का उल्लेख करता है। इसका मूल्य हॉकिंस ने कितने रुपए के बराबर बताया है? 10, 11, 12, 15। हॉकिंस स्वर्ण सिक्के अशरफी का उल्लेख करता है और इसका मूल्य कितना बताता है मुझे बताइए। और सही जवाब है 10 रुपए।
मुझे उम्मीद है आपने बढ़िया किया होगा। 40 प्रश्नों में लगभग मैंने डेढ़ सौ से ज़्यादा प्रश्न आपको आज डिस्कस कर दिए और आज से इस मुद्रा प्रणाली का लेक्चर मैं यहीं पे समाप्त कर रहा हूँ। आपके अगर मुद्रा प्रणाली से रिलेटेड कुछ और क्वेरीज हैं, कुछ और जानकारियाँ आप चाहते हैं, कुछ प्रश्न हैं आपके, तो मुझे भेज दीजिएगा। आगामी टेस्ट सीरीज़ में हम लोग उसको शामिल कर लेंगे। फिलहाल आपको ये लेक्चर कैसा लगा, ये क्लास कैसी लगी, तीनों क्लास मध्यकालीन मुद्रा प्रणाली और एंशिएंट की मुद्रा प्रणाली, मुझे अपने सुझावों से ज़रूर अवगत कराइए। आगे जो भी आपको पढ़ना है, जो भी लेक्चर्स, जो भी टॉपिक आपको पढ़ने हैं, मुझे सूचित करिए। आज की क्लास को समाप्त करने की इजाज़त दें। धन्यवाद, नमस्कार।